Welcome friend, Yukti IAS की इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर मैं amar arvind आप लोगों का स्वागत करता हूं। आज 14 अगस्त है, तो दैनिक जागरण के राष्ट्रीय संस्करण न्यूज़पेपर में आप लोगों के लिए पीटी प्रारंभिक परीक्षा, मेंस और इंटरव्यू ओरिएंट कौन कौन से न्यूज़ को कवर किया गया उसके हम लोग मेन पार्ट और सब पार्ट दोनों पर विस्तृत रूप से चर्चा करेंगे। तो वीडियो अंतिम तक आप लोग बने रहिए। आगे बढ़ने से पहले आप लोग चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबाएं ताकि सारे नोटिफिकेशन आप तक जल्द से जल्द पहुंचे। और जो हमारे पुराने लिसनर व्यूअर हैं और नए भी, दोनों चैनल को ज़रूर शेयर कीजिए और साथ ही साथ लाइक और कमेंट ज़रूर कीजिए ताकि और भी हम लोग इम्प्रूवमेंट के साथ आगे बढ़े। कोई महत्वपूर्ण सुझाव हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिए, जैसे बहुत से लोग सुझाव भी देते हैं कभी-कभी, तो आप लोग सुझाव ज़रूर दे सकते हैं। और साथ ही साथ आप लोग Yukti IAS का ऐप ज़रूर डाउनलोड कीजिए, गूगल प्ले स्टोर पर अवेलेबल है। तो आपको बहुत सी सुविधाएं वहाँ दी गई है, सेवाएं दी गई हैं एग्ज़ाम ओरिएंट, जिसमें आप लोगों को टेस्ट सीरीज ऑर्गेनाइज कराया जाता है। आप कहीं भी पढ़ते हो तो टेस्ट एक बहुत महत्वपूर्ण फैक्टर के रूप में काम करता है एक एस्पायरेंट के रूप में। तो बहुत ही कम लो प्राइस में, जैसे 399 में आप लोगों को 2000 टेस्ट सीरीज अवेलेबल कराया गया है, तो समझ सकते हैं। इसी तरह अलग-अलग एग्ज़ाम के अलग-अलग प्राइस रेट पर आप लोगों को अब बहुत न्यूनतम फ़ी पर रखा गया है ताकि हम लोग आप लोगों को बहुत बेहतर सेवाएं दे सकें। तो आप लोग ज़रूर जुड़िए। साथ ही वेबसाइट भी विजिट कर सकते हैं W W dot Yukti I S dot in को, तो आप जरूर ज़रूर सेवाएं लीजिए। और जो भी आप लोग को उपलब्ध कराया जा रहा है उसका भरपूर उपयोग करें। देखिए, आगे बढ़ने से पहले आप लोग टेलीग्राम चैनल ज़रूर जुड़िए, क्योंकि बहुत सा पीडीएफ आप लोगों को, स्लाइड और लिंक आप लोगों को शेयर किया जाता है जो एग्जाम ओरिएंट महत्वपूर्ण होता है। जैसे पीआईबी का नोट्स आप लोगों को को नोट्स अवेलेबल का जो महत्वपूर्ण होता है, डेली नहीं, जो महत्वपूर्ण होता है, एग्जाम ओरिएंट होता है उस पर भी। साथ ही साथ आप लोगों को पीआरएस का नोट्स आज आप लोगों को शेयर किया हुआ, कुछ स्लाइड, पिक्चर स्लाइड आप लोगों को शेयर किया जाता है टॉपिक से रिलेटेड, जैसे दैनिक जागरण न्यूज एनालिसिस का या पीडीएफ आप लोगों को टेलीग्राम पर ही प्राप्त होगा, तो ज़रूर वहां से जुड़ना है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट बॉक्स दोनों जगह लिंक दिया रहता है, तो आप लोग ज़रूर जुड़िए। चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। देखिए, न्यूज़ में बहुत से ऐसे न्यूज़ है जो पीटी ओरिएंट है, मेंस ओरिएंट है, इंटरव्यू ओरिएंट। तो पीटी और जैसा कि पहले मैं आप लोगों को पीटी का अलग न्यूज़ कवर कराता हूँ, मेंस और इंटरव्यू ओरिएंट जो टॉपिक होता है उसको एक साथ कवर करता हूँ। तो उसमें देखिए आप लोगों को एक चीज़ है, यहाँ पर यह न्यूज़ कहीं आएगा नहीं, पर जब सरकार आतंकवाद के खिलाफ मुहिम छेड़ी हुई है उस पर कोई प्रश्न मेंस में आता है या इंटरव्यू में आपसे कोई प्रश्न क्रिएट किया जाता है, तो यह इस एग्जाम्पल केस स्टडी के तौर पर आप लोग दे सकते हैं कि सरकार किस रूप से कार्य कर रही है। इस रूप से संलिप्त किसी भी व्यक्ति, इस गतिविधि से संलिप्त किसी भी व्यक्ति को सेवा मुक्त करती है, उसके एग्जाम्पल के तौर पर आप लोग ये दे सकते हैं। जैसे कल की घटना में आप लोग देख सकते हैं, या उससे पूर्व विगत 10 लोगों को भी दस सरकारी अध्यापकों को या उससे रिलेटेड बहुत से लोगों को सेवा मुक्त किया गया। तो यह सब आंकड़े हैं ना, आप लोग यूज़ कर सकते हैं इस आतंकवाद विरोधी मुहिम में। सरकार का जो आतंकवाद विरोधी मुहिम है उसमें कार्य गतिविधि के रूप में, तो यह एग्जाम्पल बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाता है। तो इस ओरिएंट से आप लोग इसका अपने की नोट्स में शामिल कीजिएगा कि कहीं भी अगर आप लोगों को एग्ज़ाम रिलेटेड एग्जाम्पल रिलेटेड कोई टॉपिक यूज़ करना रहे तो इस सब का आप डाटा यूज़ कर सकें। तो इस ये आप खबर देख लीजिएगा, इस ये चीज़ें हैं। देखिए ज़्यादा चीज़ ज़्यादा लंबी खींचनी नहीं चाहिए, बस ये चीज़ को समझिए कि आतंकवाद विरोध में जो गतिविधियाँ संतृप्तता देखी जाती है, सरकार उस पर सख्त एक्शन लेती है, वो कहीं किसी भी देश की हो। तो उसी में भारत सरकार भी एक ली है कि इस प्रकार की जो सेवाएं दे रही है देश विरोधी भावनाओं को बढ़ावा देती है, तो इस प्रकार लोगों को चिन्हित करते हुए उसे सेवा मुक्त कर दिया जाए काल में। साथ ही सरकार ने एक और भी कदम उठाई है। देखिए जो फैजल अली जो आईएएस टॉपर थे 2010 बैच के, उन्होंने सेवा जो बीच में राजनीतिक झुकाव के कारण आईएएस से उन्होंने अपना त्यागपत्र दे दिया था और राजनीतिक गतिविधियों में शामिल हो, पर मोह भंग होने के कारण पुनः वो आते तो सरकार दूसरी तरफ उन्हें पुनः सेवा से युक्त करती है और सेवा में बहाल करती है। तो सरकार दोनों तरफ से कार्य करती है, अगर कोई बेहतर काम कर रहा है उसे प्रमोट करती है, कोई गलत काम करता है तो उसे डिमोट भी करती है। तो ये चीज़ चीज़ें देखिए दोनों प्लस पॉजिटिव पॉइंट है, पॉजिटिव नेगेटिव दोनों, तो आप इस चीज़ों को ध्यान रखिएगा। तो चलिए आगे हम लोग और बढ़ते हैं। देखिए यह बहुत ही महत्वपूर्ण है, इस बार वीवीआई प्रश्न की श्रेणी में आप लोग इसे रखिएगा। पीटी में तो प्रश्न ये जरूर देखने को मिल जाएगा, साथ में मेंस में और इंटरव्यू ओरिएंट टॉपिक यहाँ से कवर होते हैं, तो इसे ज़रूर कवर कीजिए। तो जैसे पीटी ओरिएंट क्या है, भारत में आतंकवाद रोधी अभ्यास में पहली बार शामिल होगा पाकिस्तान। क्यों शामिल होगा? क्योंकि एससीओ का जो शंघाई कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन है उसमें या भारत पाकिस्तान सदस्य देश है, और उसका इस बार भारत आतंकवाद विरोधी जो उसका ब्रांच है एससीओ का, एक भाग विभाग के रूप में काम करता है, एक अंग के रूप में काम करता है, तो उसी का जो पर नेतृत्व भारत इस वर्ष कर रहा है, क्योंकि 2021 का उसे मिला हुआ है। तो उसी में सभी देश के जो सेना है उसका सैन्य अभ्यास किया जाएगा। तो उसी में देखिए यहाँ पर शामिल होने पाकिस्तान पहली बार आएगा भारत। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ है पीटी फैक्ट के रूप में, और साथ ही साथ आपको मेंस और इंटरव्यू में आपको इससे रिलेटेड बहुत से प्रश्न देखने को मिलते हैं। तो चलिए इसके संदर्भ में बहुत से डायग्राम जो है उसे हम लोग कवर कर लेंगे दोनों को। पहले तो सहयोग शंघाई कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन जो है एससीओ जिसे शॉर्ट फॉर्म में कहा जाता है, तो उस पर हम लोग देख लेते हैं। इसकी स्थापना 15 जून 2001 को हुई। तो यह डेट याद रखिएगा, यह प्रश्न बार बार पूछा गया है।
मुख्यालय, दो मुख्यालय इसका याद रखिएगा। उससे पहले आप लोग इसके महासचिव जो वर्तमान महासचिव है व्लादिमीर नोरोव, उन्हें याद रखिएगा। पीटी फैक्ट आपको प्रश्न यहाँ से पूछे गए हैं, तो यह भी बार बार रिपीटेड ये सब प्रश्न होते हैं पीटी के लिए, तो ध्यान रखिएगा। जो भी पीसीएस या ऑल कॉम्पिटिटिव एग्जाम देते तो उनके लिए महत्वपूर्ण हो जाता है। साथ ही साथ यूपीएससी में कहीं कहीं कोटेशन के रूप में कर लेता है, जैसे ऑप्शन के तौर पर इसे यूज़ कर सकता है, तो ध्यान रखिएगा। एससीओ का सचिवालय दो सचिवालय जैसे है, एक सचिवालय मेन सचिवालय तो बीजिंग हुआ जो सभी संगठन का सचिवालय, साथ ही आरएटीएस जो आतंकवाद कार्यवाही समिति है उसका ताशकंद उज्बेकिस्तान में भी एक मुख्यालय है, तो ध्यान रखिएगा दो मुख्यालय के रूप में काम करता है। तो आप इसे जैसे सार्क में देखने को मिलता है, सार्क में विभिन्न देशों में संगठन है, विभिन्न उसके समितियां हैं, उसके संगठन अलग अलग मुख्यालय है, तो इस रूप से देखने को मिल जाता है। तो इस पर यहाँ भी इसी प्रकार दो मुख्यालय मिलने देखने को मिलता है, पर मेन सचिवालय जो एससीओ का है वो बीजिंग चीन में है। चलिए नेक्स्ट है, एससीओ एक अस्थायी अंतर्राष्ट्रीय संगठन है जिसमें आठ सदस्य देश है, जैसे रूस, चीन, भारत, पाकिस्तान, चार केंद्रीय एशियाई देश जिसमें कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, उज्बेकिस्तान और तजाकिस्तान। तो ध्यान रखिएगा ये चार देश शामिल है। चार मध्य जो एशिया जो रसिया से टूट के यूएसएसआर से टूट के जो देश बने थे वो, और साथ ही साथ रूस, चीन, भारत और पाकिस्तान, ध्यान रखिएगा ये पहले आठ देश। और उसके बाद एससीओ का चार्टर जो है सात जुलाई 2000, नोट याद रखिएगा, चार्टर जो एससीओ का था वो सात जुलाई 2002 को हस्ताक्षर किए गए और 19 सितंबर 2003 को लागू हुआ। तो ये प्रश्न आपको पीटी फैक्ट में कितनी बार पूछा जा चुका है, यूपीएससी के ऑप्शन में भी शामिल किया गया है, तो ध्यान रखिएगा प्रश्न ऐसे भी पूछे गए हैं। अब भारत और पाकिस्तान कब शामिल हुआ, तो 9 जून 2017 को ये दोनों देश एक साथ शामिल होते हैं। तो 2001 में इसका स्थापना होता है, 2002 में संगठन का चार्टर हस्ताक्षर किए जाते हैं और 2003 में लागू किए जाते हैं। तो ये वर्ष याद रखिएगा, आप यूज़ कर सकते हैं डाटा के रूप में। साथ ही साथ 28 अक्टूबर 2021 को एक वर्ष के लिए शंघाई सहयोग संगठन क्षेत्रीय आतंकवाद विरोधी संरचना जो आरएटीएस जिसका मुख्यालय ताशकंद में है, जिसका भी मैंने चर्चा किया था, उसकी अध्यक्षता ग्रहण किया है भारत। तो इस बार प्रारंभिक परीक्षा में यह जरूर पूछा जाएगा। और भारत की उपलब्धि में शंघाई सहयोग संगठन में भूमिका के संदर्भ में भी इसका आप लोग जिक्र कर सकते हैं कि सहयोग जो आतंकवाद क्षेत्रीय आतंकवाद विरोधी संरचना का अध्यक्षीय जो इस बार कर रहा है भारत, उसमें बहुत से प्रश्नों को वो लेकर आएगा, उससे जो विस्तृत रूप से कार्य करेगा उसके संदर्भ में आप इसका एक्सप्लेनेशन कर सकते हैं। तो बहुत ही महत्वपूर्ण है यह इस बार इस टॉपिक को, तो ध्यान रखिएगा इस बार प्रश्न बहुत होगा, प्रश्न यहाँ से पूछे जाएंगे। इस बार सही जो एससीओ के डायलॉग पार्टनर है वो कौन कौन है याद रखिएगा, नेपाल, टर्की अर्थात तुर्की नया नाम जो बन गया है याद रखिएगा, अजर अजरबैजान, कंबोडिया, आर्मेनिया, श्रीलंका। तो डायलॉग देश कौन है? डायलॉग देश के रूप में आप लोग नाम देखिएगा, याद रखिएगा ये सब चीज़ें। इसे फटाफट हम लोग बस एक बार रिकॉल कर लेते ताकि एग्जाम में अगर प्रश्न आ जाए तो छूटे नहीं, इसलिए मैं इस सबको इन कर देता हूँ कि सारे चीज़ों को देख लीजिएगा। ऑब्जर्वर या पर्यवेक्षक देश कौन होते हैं, एससीओ के कौन है? तो बेलारूस, मंगोलिया, अफगानिस्तान, ईरान। तो ध्यान रखिएगा ऑब्जर्वर देश कौन है, ताकि वो बैठक में आके बैठते हैं, बैठक में शामिल होते हैं, उनके गतिविधियों को बैठक में जो निर्णय लेते हैं उनके गतिविधियों पर कुछ राय देनी तो देते हैं, पर उसको मानना ना मानना एससीओ के मुख्य संगठन जो संगठन का जो सदस्य है उन पर डिपेंड करता है, पर उनके बैठक के चीज़ों को समझ सकते हैं ये देश और अब उसके संबंधित अपने जो अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिकता को बढ़ावा बढ़ा सकते हैं, तो इसलिए पर्यवेक्षक का कॉन्सेप्ट आता है। साथ ही देखिएगा एससीओ का लक्ष्य क्या है, यह बहुत ही महत्वपूर्ण है। यह मेंस में आप लोगों को प्रयोग में जब भी एससीओ के संबंधित कुछ प्रश्न होंगे तो वहाँ से आपको इसके लक्ष्य को लिखना, इन, इंटीग्रेट करना जरूरी हो जाता है। तो इसके लिए सदस्य देशों के परस्पर क्या है, एक सेकेंड नीचे आ जा रहा है, कुछ इशू हो गया आज, कोई बात नहीं, होता है कभी कभी। सदस्य देशों के परस्पर विश्वास और सद्भावना को मजबूत करना, जो लगभग सभी संगठनों का एक की पॉइंट होता है या मेन पॉइंट होता है, इसे कह सकते हैं। ये जरूर विश्वास उद्भव करना, सद्भावना को मजबूत करना, राजनीतिक व्यापार और अर्थव्यवस्था, अनुसंधान, प्रौद्योगिकी सहयोग, आईटी का प्रयोग को सहयोग को बढ़ावा देना, यह इसका लक्ष्य है। साथ में शिक्षा, ऊर्जा, परिवहन, पर्यटन, पर्यावरण संरक्षण में सहयोग बढ़ावा देना, साथ ही साथ शांति क्षेत्र में शांति, सुरक्षा, स्थिरता को बनाए, जो अमूमन सभी संगठनों के बेसिक नीड्स है उसके इसका भी लक्ष्य रखा गया है, जो इस क्षेत्र में निवास करने वाले विभिन्न देशों के लिए उपयोगी होगा। साथ ही में क्यों महत्वपूर्ण है एससीओ, यह सबसे इम्पोर्टेंट है। तो एससीओ इतनी संगठन होने के बावजूद भी एससीओ क्यों महत्वपूर्ण है? एससीओ के अंतर्गत वैश्विक जनसंख्या के 40% है। ध्यान रखिएगा विश्व के कुल जनसंख्या जो उसका 40% इसी संगठन में शामिल है। साथ ही साथ वैश्विक जीडीपी का लगभग 20%, इस साल आंकड़ा और भी बढ़ेगा, तो जिस 20% कुल वैश्विक जीडीपी का और विश्व के कुल भूभाग का 22% यह संगठन एब्जॉर्ब करता है। तो यह बहुत ही महत्वपूर्ण संगठन इस तौर पर हो जाता है। भौगोलिक महत्व के चलते एशियाई क्षेत्रों में रणनीतिक रूप से महत्वपूर्ण है। जान ही रहे एशिया में विवादित क्षेत्र कितने हैं, तो उससे रिलेटेड यह बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाता है। साथ ही एससीओ के पूर्व नाटो भी कहा जाता है। ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन ये पूछा गया है किस संगठन को पूर्व का नाटो संगठन कहा जाता है, तो एससीओ को कहा जाता है। तो बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है यह प्रारंभिक परीक्षा के दृष्टि से।
भारत के लिए क्यों महत्वपूर्ण है यह याद रखिएगा, भारत के लिए महत्वपूर्ण क्यों है एससीओ, तो यह विश्व का सबसे बड़ा क्षेत्रीय संगठन भी है। ध्यान रखिएगा, क्षेत्रीय संगठन, अंतर्राष्ट्रीय संगठन वो हुआ जो सभी देश, विश्व के सभी देश इसमें शामिल हो, उसमें क्षेत्रीयता की भावना नहीं होती है। विश्व के सभी क्षेत्र, एशिया हुआ, अफ्रीका हुआ, जितने सात महाद्वीप हैं उससे सभी देश उसमें संगठन पर क्षेत्रीय संगठन किसी खास क्षेत्र के, अर्थात खास मान लीजिए अब उत्तरी अमेरिका के कुछ संगठन हो गए, दक्षिणी अमेरिका के कुछ संगठन हो सकते हैं, एशिया के हो सकते हैं, यूरोप के हो सकते हैं। तो उस क्षेत्रीय महाद्वीप में से क्षेत्रीय संगठन जो होंगे, देशों का समूह होगा, उसे क्षेत्रीय संगठन कहा जाता है, जिसमें रूस, चीन के बाद तीसरा सबसे बड़ा देश भारत है। और भारत का अंतर्राष्ट्रीय महत्व इस संगठन में शामिल होने से बढ़ बढ़ जाता है, क्योंकि विश्व का सबसे बड़ा लोकतंत्र भारत है, तो इसलिए इस संगठन का महत्व इस दृष्टि से महत्वपूर्ण है। भारत की दृष्टि से इसलिए कि यह सबसे बड़ा क्षेत्रीय संगठन भी है, जहां पर चीन के और रूस के, चीन के और रूस के साथ अपने देश भारत की मित्रता को और भी प्रगाढ़ बनाया जा सकता है। और चीन के साथ जो हमारी कभी-कभी प्रतिद्वंदता झलकती है उसको मॉडरेट करने के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाता है। साथ ही साथ पाकिस्तान का जो इसमें सही संगठन में उसके आतंकवाद विरोधी जो भावनाओं को जो हम एक रूप से चिन्हित कर सकते हैं, इस सभी को हम इस मंच के रूप से प्रयोग करते हैं। साथ ही भारत में हरित राष्ट्रीय हित के लिए केंद्रीय एशिया से जुड़कर ऊर्जा सुरक्षा, प्राकृतिक तेल गैस भंडार, यूरेनियम का भंडार, इसी मंच से भारत ने कई ऐसे ऊर्जा के संसाधनों का उपयोग अपने फेवर में किया, जैसे उज्बेकिस्तान, किर्गिस्तान। तापी परियोजना का नाम सुनेंगे आप लोग, तो तापी परियोजना का नाम जो आप सुने तो इसी मंच से जाकर भारत ने कई बार उन रिश्तों को प्रगाढ़ किया है जहां पर इस परियोजना को सफल बनाया गया और वो कार्य प्रगति पर है। साथ ही साथ जो हम विभिन्न देशों से ऊर्जा सुरक्षा का संकल्पना बढ़ाते हैं तो मंच का प्रयोग हम लोग इसी मंच के रूप से करते हैं, क्योंकि बैठक सभी देश इस पर आते हैं। तो हम लोग का देखिए सभी देशों के साथ द्विपक्षीय संबंध है, फिर भी एक संगठन में शामिल होकर एक संगठनात्मक रूप से हम लोग बढ़ते हैं तो वहाँ पर चीज़ों को और भी बेहतर तरीके से हम लोग अंतर्राष्ट्रीय रूप से मजबूत होते हैं। तो इसलिए संगठन में भारत का बना रहना बहुत ही मजबूत है, जिससे व्यापारिक रिश्ते मजबूत होता है। तो ये सब इम्पोर्टेंट फैक्टर है, इसलिए एससीओ का जरूरत है भारत को। साथ ही साथ क्या है, एससीओ क्षेत्रीय आतंकवादी रोधी संरचना के माध्यम से भारत गुप्त सूचनाएं साझा करने के लिए प्रौद्योगिकी के विकास के कार्य कर आतंकवादी विरोधी क्षमताओं को सुधार कर सकता है। तो देखिए जब आपसी सब सहयोग और क्षमताओं का विकास किया जाता है तो इससे हमारे आतंकवाद विरोधी जो संरचना है उसमें भी हम लोग और भी चीज़ें सीख पाते हैं और दूसरे देशों को हम लोग अब अपने एक्सपीरियंस को होल्ड करवाते भी हैं। तो ये सब चीज़ें जो होता है एक दूसरे के साथ सामंजस्य विकसित होता है और धीरे धीरे कहीं ना कहीं इस और राष्ट्र बढ़ते हैं और एक आम राय की ओर संकल्पना विकसित होती है जिस पर हम लोग विशेष रूप से कार्य कर सकते हैं। हालांकि यह परिस्थितियाँ के अनुसार होती है जिसमें पाकिस्तान हमेशा इस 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 जो आतंकवाद से संबंधित जो मुद्दे हैं उस पर खारिज करता है, साथ ही साथ चीन उसका सपोर्ट करता है, तो उसे हम लोग पैरेलल लेकर चलते हैं। तो ये सब चीज़ें देखिए होती रहती है, पर संगठन में बना रहना सबसे इम्पोर्टेंट है ताकि हम अपनी बातों को वहाँ स्पष्ट शब्दों में रख सकें। इसी मन से हम लोग भारत रूस के रिश्तों को भी मजबूत करते हैं। साथ ही साथ चीन और रूस के परंपरागत प्रभाव वाले क्षेत्र केंद्रीय एशिया विस्तारित पड़ोसी सक्रिय भूमिका निभा सकती है, यह भी एक मंच का रूप प्रयोग करता है, इसलिए भारत के लिए एससीओ महत्वपूर्ण है। तो आपसे प्रश्न यहाँ यही से मेंस में पूछा जाता है, भारत के लिए एससीओ क्यों महत्वपूर्ण है। तो ये सब टॉपिक जब मेंस में आए, पीटी फैक्ट तो बहुत से प्रश्न आपको मिलेंगे, पर आपको मेंस ओरिएंट टॉपिक जब इस तरह आता है तो आपको आंसर राइटिंग के तौर पर ये सब चीज़ों को शामिल करना है। की नोट्स को और भी विस्तृत किया जा सकता है, समय परिस्थिति जो भी आपको उस समय हालिया घटनाक्रम हुआ उसको ऐड करते हुए जो भी करंट है, याद रखिएगा मेंस में जब भी आप आंसर राइटिंग कीजिए करंट के टॉपिक को ऐड ज़रूर कीजिए ताकि आप एक्टिव मोड में नज़र आएँ और चीज़ों को और भी बेहतर तरीके एक्सप्लेन कर सकें। देखिए फिर सीतारमन जी का तो मुफ्त की रेवड़ी बांटने वाले पहले अपना मा, माली हालत जांच ले, तो इससे रिलेटेड देखिए ये टॉपिक अभी बहुत चर्चा में रहेगा, तो आप लोग प्लीज़ जाके आप लोग प्ले लिस्ट में जाइएगा, वीडियो पड़ा है सभी के टॉपिक पहले से एक से लेकर अभी तक जो तेरह अगस्त तक है सभी के टॉपिक आप लोगों को टेलीग्राम, फेसबुक, व्हाट्सएप ग्रुप सभी जगह शेयर कर दिया गया है, तो आप लोग जाके ज़रूर अपडेट हो जाइए किस दिन में यह टॉपिक कवर किया गया है। आप वहां से इस टॉपिक को प्लीज़ कवर कर लीजिए, इस साल का सबसे वीवीआई इंपॉर्टेंट टॉपिक रहेगा, यह कहीं भी पूछा जा सकता है। पीटी में तो इससे प्रश्न बहुत से होंगे, मेंस और इंटरव्यू में इस बार प्रश्न इस साल इस वर्ष के मेंस और इंटरव्यू में ज़रूर होंगे, तो आप लोग इसे बेहतर तरीके से कवर कीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले क्या करना आप लोगों को पता है, आप लोग प्लीज़ चैनल को शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ सभी फॉर्मेट पर जाकर इसे हम लोग को मोटिवेट कीजिए ताकि हम लोग और भी बेहतर तरीके से उभर कर सामने आए। और आप लोगों का सपोर्ट बहुत ज़रूरी है। एक हज़ार जो सब्सक्राइबर का जो लक्ष्य है जल्द से जल्द आप लोग पूरा कीजिए ताकि हम लोग और भी इम्प्रूवमेंट के साथ आगे बढ़ सकें। और आप लोग का सहयोग इसमें बहुत अपेक्षित है और इसमें कोई नहीं चिंता करने की बात है कि मैं बार बार बोल रहा हूँ तो आप लोग रिजिड हो जाने की ज़रूरत है, क्योंकि ये एक हज़ार का जो होता है वो बहुत ज़रूरी सब्सक्राइबर का जो संख्या एक हज़ार, उसके बाद यूट्यूब हमें इम्प्रूव स्वयं करती है। तो ये सब चीज़ें आप लोगों को करना चाहिए। देखिए दो चीज़ें आज तो आप लोग ज़रूर एक एस्पिरेंट के तौर पर राष्ट्रपति जो राष्ट्रपति जो द्रौपदी मुर्मू होगी उनका लेख आप लोग आज संबोधन होगा तो वो ज़रूर देखिएगा सुनिएगा, ताकि आप लोग बहुत सी चीज़ें सीखने को मिल सके। आज देखिए पुनः भारत जो ताइवान और जो जापान का, सॉरी ताइवान और चीन का जो इशू चल रहा है उस पर चीन ने मांग किया है एक नीति, एक चीन नीति का समर्थन करने का आह्वान का मांग किया। तो इसके संदर्भ में कुछ बातें की गई है, पहले भी इस पर आप लोग को टॉपिक कवर किया गया तो आप लोग देख लीजिएगा। देखिए मैं यही फैज, फैजल जो शाह फैजल जी उनका जो बहाल पुनः बहाल किया गया उसी की मैं चर्चा पहले पेज पर कर रहा था। कल इससे रिलेटेड आप लोग को न्यूज़ मिला होगा, स्वतंत्रता दिवस पचहत्तर वर्ष में पचहत्तर वेटलैंड्स के लिए रामसर टैग दिया गया है। तो इससे रिलेटेड कल आप लोगों को पीडीएफ भी दिया गया है, पिक्चर भी स्लाइड किया गया, पीआईबी का नोट्स भी दिया गया, तो सभी चीज़ें लिंक भी दिया गया, तो वो न्यूज़ कल ही कवर कर लीजिएगा आप लोग। बस ये ध्यान रखना है कितने कितने स्टेट में क्या क्या मिला है ग्यारह स्थलों में, जिसमें तमिलनाडु के चार, उड़ीसा के तीन और कश्मीर के दो और मध्य प्रदेश के एक, महाराष्ट्र के एक स्थलों को शामिल किया गया। इसका महत्व क्या होता है, इससे पहले रामसर साइट के बारे में न्यूज़ पहले भी कवर किया गया, क्यों इंपॉर्टेंट है उसके डायग्राम को कवर किया गया है, तो आप लोग जरूर न्यूज़ को जाकर पहले के न्यूज़ को कवर कीजिए ताकि चीज़ें आसान हो। ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। नाबालिग होने के आधार पर दुष्कर्म हत्या के दोषी जेल में छूटा। इसके संदर्भ में कुछ भर्टिक आया है जो किशोर न्याय अधिनियम दो हज़ार दो हज़ार है, दो हज़ार उसके संदर्भ में दो हज़ार पाँच आता है, फिर दो हज़ार पंद्रह आता है, दो हज़ार इक्कीस में संशोधन होते हैं, तो उससे रिलेटेड कुछ चीज़ें हैं जिसमें दुष्कर्म के मामले में नाबालिग है तो उसे दोष मुक्ति कर दिया जाता है। तो इसके संदर्भ में कुछ चीज़ें मैं कहना चाहता हूँ। न्यायपालिका को या न्याय देने की प्रवृत्ति को बदलनी चाहिए, मेरा व्यक्तिगत राय हो सकता है और, और भी चीज़ें कानूनी विधि पर हो सकता है कि सही या गलत हो सकता है, पर मेरा यह मानना है जिस व्यक्ति या विशेष समूह को, जिस मेल डोमिनेंट को यह पता है कि इस महिला के साथ क्या कर रहा हूँ मैं, उसको केवल इस आधार पर नहीं कहा जा सकता है कि वो नाबालिग है, उसके अपराध को बोध मुक्त किया जा सकता है। मैं स्पष्ट इसे इसे दोबारा रिपीट कर रहा हूँ कि जिसे यह अनुभव है कि सेक्सुअलिटी क्या है, तो उसे केवल इस आधार पर न्यायालय या व्यवस्थाएं दोष मुक्त सिद्ध नहीं कर सकती है कि वो नाबालिग है। अगर वो उसे पता है कि यह सेक्सुअलिटी सेक्सुअलिटी इस महिला या पुरुष के साथ हो रही है तो उसके संदर्भ में उसे ज्ञान है, तो इसका मतलब उसे बौद्धिक क्षमता होगी सोचने समझने की। इस आधार पर मैं यह मानता हूं कि इसके जो आयु सीमा है उसमें संशोधन की जाए। और इस पर बहुत मंचों पर यह किया भी गया है, बहुत से बौद्धिक जो सोशलिस्ट है उनके द्वारा यह कहा भी जाता है कि इसकी जो वायु आयु सीमा उसे कम किया जाए। इससे रिलेटेड देखिए कुछ की नोट्स है, आप लोग जरूर याद रखिएगा इस न्यूज़ को कवर करते हुए। किशोर न्याय बच्चों की देखभाल संरक्षण अधिनियम 2015 जो चर्चा में है, उसके संदर्भ में कुछ श्रेणियों में बांटा गया। जघन्य अपराध को बांटा गया जिसके अंतर्गत किसी अन्य कानून के अंतर्गत 7 वर्ष की न्यूनतम सजा है। साथ में गंभीर अपराध 3 या 7 वर्ष की कैद, मामूली अपराध 3 वर्ष या ती, तीन वर्ष इससे कम की सजा है। वर्ष 2020 सर्वोच्च न्यायालय ने कहा था कि एक्ट में, एक्ट में उन अपराधों से जुड़े प्रावधान शामिल नहीं जिनमें अधिकतम सजा 7 वर्ष से अधिक कैद है, क्योंकि न्यूनतम सजा कुछ नहीं है। इसके संदर्भ में न्यूनतम सजा 7 वर्ष से भी कैद है। इस मामले में सर्वोच्च न्यायालय 2020 में एक वर्डिक्ट दिया था। साथ ही साथ अदालत के आदेश दिया कि इन अपराधों को गंभीर अपराधों की श्रेणी में शामिल किया। जो रेप के मामले है, बलात्कार के मामले है, तो उसको गंभीर अपराध की श्रेणी में शामिल करना चाहिए। बिल के इस आदेश को प्रभावी बनाने का प्रयास किया था, तो इस बिल में भी प्रभाव। 2015 का जो एक्ट के अंतर्गत किशोरों द्वारा अपराधों, जघन्य अपराध, गंभीर अपराध या मामूली अपराध की श्रेणी में बांटा जाता है, तो इसके लिए अपराध ऐसे अपराध शामिल है जिनमें 3 से 7 वर्ष के कैद की सजा है। तो यह बहुत ही गंभीर मामले के अपराधों में शामिल किया जाता है। तो देखिए ये सब चीज़ें हैं, शब्द इसमें कुछ परिभाषित शब्द है, जैसे एडप्शन माता पिता गोद लेने का शब्द है, अपील गंभीर अपराध निर्दिष्ट अदालत बच्चों के खिलाफ अपराध। देखिए इससे रिलेटेड बाल बाल कल्याण कमेटी, इससे रिलेटेड आप लोग को एक लिंक शेयर किया गया है पीआरएस का, तो आप लोग ग्रुप में जाकर टेलीग्राम ग्रुप जाकर इसका विस्तृत आप लोग जरूर देख लीजिएगा। यह एग्जाम में आप लोग को बहुत ही काम देगा। साथ ही महिला कैंडिडेट के लिए, एस्पिरेंट के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि इंटरव्यू में यहाँ से प्रश्न पूछे जाते हैं कभी-कभी, तो आप लोग को यह जानना जरूरी है। और किशोर न्याय संशोधन अधिनियम जो, जो 2021 किया गया है उसमें क्या है, इसकी आयु सीमा जघन्य अपराधों की संतृप्त 16 से 18 वर्ष की आयु के बीच किशोर या जुवेनाइल जो शब्द यूज होता है के ऊपर बालिग समान मुकदमा चलाने की अनुमति देता है। तो यह देखिए इसी यही मामला है जिसमें इसमें गोद लेने के लिए माता पिता की योग्यता, गोद लेने की पद्धति को भी शामिल किया है गया है। तो यह संशोधन कुछ हुए उसे नोटिफाई करा देना है। और साथ में लोग पीआरएस का जो लिंक दिया गया उसे ज़रूर आप लोग एक बार देख लीजिएगा, ताकि और भी चीज़ें जब इससे रिलेटेड आप लोगों को कवर प्रश्न पूछे तो आप लोग ज़रूर उसे कवर, क्योंकि एक्ट को यहाँ विस्तृत रूप से बताया नहीं जा सकता, उसे नहीं तो वीडियो और भी लंबा हो जाएगा। तो इन सब चीज़ों को ध्यान में रख के हम लोग काम करेंगे, स्मार्ट थोड़ा स्टडी करेंगे। कोई लिंक अगर इंपॉर्टेंट होगा उसे मैं ग्रुप पर शेयर कर दूँगा, ताकि आप लोग वहाँ कभी समय मिले तो ज़रूर उसे देख लीजिएगा। साथ ही देखिए चिनाब नदी पर जो बन रहा है जम्मू कश्मीर दुनिया का सबसे ऊंचा रेल आर्च पुल तैयार हो गया, वो देश को समर्पित हो जाएगा। और चिनाब दुनिया किनारे जो नहीं, इस पर विस्तृत रूप से पीटी में प्रश्न भी पूछे गए। तो इस पर देखिए सारे न्यूज़ को जो आप लोग इम्पोर्टेंट टी पॉइंट है उसको मैंने रेड से नोटिफाई कर दिया, इसे ज़रूर आप लोग कवर कर लीजिएगा, जिसमें सारी चीज़ों को कवर किया गया है। इस, इससे अतिरिक्त कुछ जानकारी ज़रूरत नहीं है पीटी ओरिएंट से, तो आप लोग इसे ज़रूर पीडीएफ में देख लीजिएगा ताकि आप लोग और भी इम्प्रूवमेंट के साथ पीटी को, पीटी जो प्रारंभिक परीक्षा उसकी तैयारी कर सकें। चलिए नेक्स्ट है, आप इस आर्टिकल को आज पढ़िएगा ज़रूर। जैसे सभ्य समाज को डराने वाली हकीकत है क्या, तस्लीमा नसरीन जो है बांग्लादेश की जो निर्वासित लेखिका है, उन्होंने उनका उनका मानना है कि अगर लोकतंत्र का अस्तित्व कायम रखना है तो मत प्रकट करने की स्वतंत्रता का अस्तित्व रह, रखना जरूरी है। उनका स्पष्ट मानना है और मेरा भी स्पष्ट मानना यह है कि अगर आप एक लोकतंत्र, एक सभ्य समाज का निर्माण करना चाहते हैं तो वहाँ का विचारों का आदान प्रदान स्वतंत्र रूप से होना चाहिए। किसी धर्म, पंथ या संप्रदाय के मानसिक असंतुलता के आधार पर नहीं होना चाहिए। मैं स्पष्ट शब्दों में बोल रहा हूँ एक एस्पिरेंट के तौर पर कि किसी भी धर्म विशेष को यह आज्ञा नहीं देता है कि वो अपने आहत जैसे शब्दों को उपयोग कर कर एक लोक सभ्य समाज को घृणित करे या सभ्य समाज के जो मानक है उसको तार तार करे। तो इसलिए यह बहुत ज़रूरी है कि और इन सब चीज़ों से उभर कर यही सामने आता है कि जैसे को तैसा वाला कॉन्सेप्ट डेवलप हो जाएगा। अगर कोई एक हमला करता आहत का दूसरा कोई धर्म विशेष अगर यह समझ कर किसी व्यक्ति पर आहत करता, किसी धार्मिक भावनाएं आहत हुई हैं, तो जब दूसरे धर्म विशेष के लोगों का आहत जब होने लगेगा तो चीज़ें हो जाएगी वही रेड टू किल, जो भी चीज़ें हैं और कैट कैट और रेड वाला जो खेल होता है वही स्टार्ट हो जाएगा। तो यह कभी भी सभ्य समाज को सभ्य समाज बनने में बाधक हुआ ये सब चीज़ें। तो इसके संदर्भ में बहुत सी चीज़ें बताई गई है। जो यह मार काट का जो स्थिति है, गला काट वाला, सरतन से जुदा वाला कॉन्सेप्ट, ये कब से स्टार्ट हुआ है? सातवीं सदी से ही स्टार्ट हो गया है, जो इक्कीसवीं सदी में भी जारी है। तो यह जो नसरीन जी हैं उनका यह स्पष्ट मानना यह बंद होना चाहिए। साथ ही अजमेर में जो घटनाएं हुई, फिर उसके बाद हालिया घटना जो आपको यह देखने को मिलता है, जो स्पोक पर्सन थी भाजपा की नुपुर शर्मा, उसके संदर्भ में जो फतवा जारी हुआ या अन्य मामलों में फतवा जो जारी होते हैं वो कहीं ना कहीं आप एक सभ्य समाज के निर्माण में बाधक उत्पन्न करते हैं। फतवा कब जारी किया जाता था? देखिए, किसी भी धर्म विशेष की चीज़ें अगर कोई ऐसी चीज़ें पूर्वकालिक समय में आई थी तो समय के साथ उसमें परिवर्तन जरूरी है। जब ये फतवा संबंध जब आया था उस समय पूरी समाज बर्बर स्थिति में रहती थी, उसे संतुलित करने के लिए एक इस प्रकार के नियम कानून को सहारा लिया जाता है जिसके आधार पर लोग संतुलित हो सके, संगठित हो सके, इसलिए इस इसका उपयोग उस टर्मोलॉजी को किया जाता था। अब इसका उपयोग हम अगले 200 साल बाद हम सोचते हैं, अगर आप इमेजिन कीजिए 2060, 70, 2000 या 2001, 2000 2100 वर्ष में जब हम लोग प्रवेश करेंगे, 2200 वर्ष में प्रवेश करेंगे, तो क्या ये शब्द वहाँ जायज़ होगा? सोच के देखिए। तो जब ये चीज़ें समय के साथ परिवर्तन होना चाहिए और वे वही कर सकते जो उसके धर्मावलंबी हैं, उसके विशेषज्ञ हैं। आप इन पर विचार कीजिए। बहुत से ऐसे धर्म हैं, विशेष हैं, पंथ हैं जो अपने पुराने कुरीतियों में जो विद्वान थे, अपने धर्म में कुछ विद्वान था जो वर्तमान समाज से मेल नहीं खाता था, उसमें संशोधन किया, उसका बदलाव किया या उसका समाप्तन किया है। तो यह जरूरी है कि अब वक्त आ गया है कि जो मुस्लिम बहु बुद्धिजीवी लोग हैं वो अपने धर्म के उन मामलों में हस्तक्षेप करें, उन मामलों में, उन नियमों के संदर्भ में अपने संशोधनात्मक प्रयोग करें जिसमें एक सभ्य समाज का निर्माण हो सके। तो वैसे बहुत से आप लोगों को की पॉइंट मिल जाएगा जो बदलाव के दहलीज पर खड़ा है और होना भी चाहिए, नहीं तो समाज एक बर्बर स्थिति में पहुंच जाएगा जो किसी रूप से किसी भी संगठन के लिए, किसी भी देश के लिए यह हितकारी नहीं हो सकता है। यह बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसमें बहुत से की पॉइंट बांग्लादेश के संदर्भ में इन्होंने बताया कि बांग्लादेश में इन्होंने कुछ बातें की तो आहत हो गई। तो इसी संदर्भ में कुछ और भी बातें कहते हैं, जैसे कुछ भी बदलाव हो तो उसके लिए क्या ज़रूरी है। उनका मानना है कि कहीं भी कुछ भी बदलाव, नारी अगर विरोधी भावनाओं को आघात किए बिना अधिकार नारी को नहीं मिल सकता। उसी तरह मानवाधिकारों को आघात किए हुए मानव मानव अधिकार नहीं प्राप्त कर सकते। अगर मानव के भावनाओं को आघात नहीं किया है तो मानव अधिकार कैसे मिलेंगे। अर्थात आघात कहने का मतलब हम लोग प्रश्न नहीं करेंगे मानव अधिकारों से संबंधित, उसका आ, उसका हम लोग मानवाधिकार कैसे प्राप्त कर सकेंगे। इसी तरह लोकतंत्र के लोकतंत्र विरोधी लोगों की भावनाओं को आघात किए बिना हम लोग लोकतंत्र की प्रतिष्ठा नहीं कर सकते हैं। इसी तरह दुनिया में कहीं भी धर्मांध लोगों की भावनाओं को आघात किए बिना विज्ञान और प्रतिष्ठा नहीं हो सकती या स्थापित नहीं हो सकता। तो यह बहुत ही महत्वपूर्ण हो सक होता है कि आप और हम सभी मिलकर किसी भी धर्म पंथ संप्रदाय के हैं, एक मंच पर वैचारिक बौद्धिकता के साथ, स्वतंत्रता के साथ मंच पर बैठे और हमारे समाज में जो कुरीतियाँ चल रही हो किसी धर्म विशेष पर, उसको धीरे धीरे सॉर्ट आउट करने की ज़रूरत है। और देखिए आज का न्यूज़ में लगभग इतना ही। और सलमान रुश्दी के संबंध में जो कल चर्चा था उसके संदर्भ में देखिए एक लेख आया तो उसमें कुछ प्रश्न है, तो इसे आप लोग जरूर देख लीजिएगा ताकि चीज़ें स्पष्ट हो जाए। इस पर पहले भी न्यूज़ कवर किया जा चुका है। और इसके अतिरिक्त देखिए एक न्यूज़ है अर्थव्यवस्था था, इसे जरूर कवर कीजिएगा। भारत बन सकता है पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था। आईएमएफ का रिपोर्ट आया है जिसमें 2022 के अनुसार 3.8 ट्रिलियन अर्थव्यवस्था ब्रिटेन का है और भारत का 3.5 ट्रिलियन, कुछ मामूली अंतर है। तो भारत लगातार सेवन पॉइंट फोर प्रतिशत दर से बढ़ रहा है, इस वर्ष उसका जीडीपी दर विकास दर रहेगा। तो इसी संदर्भ में दो हज़ार बाईस तेईस में सिक्स पॉइंट वन प्रतिशत के दर से सबसे बड़ा विकसित देश बन जाएगा, तेज गति से विकसित करता हुआ राष्ट्र बन जाएगा। तो यह बहुत ही ट्रिलियन, हम पांचवी अर्थव्यवस्था के बहुत करीब हैं विश्व में। तो यह आप लोगों को पीटी फैक्ट के रूप में उपयोग हो सकता है, तो इसे ज़रूर यूज़ कीजिएगा ताकि और भी इम्प्रूवमेंट के साथ आगे बढ़ सके। चलिए कल हम लोग फिर मिलते हैं एक नए न्यूज़ के साथ और नए नए टॉपिक को हम लोग कवर करेंगे जो मेंस, पीटी और इंटरव्यू ओरिएंट कवर होगा। तो चलिए तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।